हेलो एवरीवन, इस वीडियो में करने वाले हैं हम integration का ये क्वेश्चन जो कि गिवन है one over one plus cos two theta d theta. तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो कोस टू थीटा है इसका जो फॉर्मूला होता है हमें पता है, कोस टू थीटा का फॉर्मूला और साइन टू थीटा का फॉर्मूला सबको याद होना चाहिए, जो कि होता है two cos square theta minus one. तो ये डबल एंगल वाले फॉर्मूले दो याद करने, साइन और कोस याद होने चाहिए। इसको उठा के यहाँ पे पुट कर देंगे इस integration में, तो यहाँ से ये मिल जाएगा हमें integration one over one plus cos two theta की जगह है cos two cos square theta minus one d theta. Integration ये वन से वन कैंसिल हो जाएगा डिनोमिनेटर में, यहाँ पे ये ये जो वन है ये कैंसिल हो जाएंगे, तो हमारा बचेगा ये one over two cos square theta d theta. अगर इसको और ज़्यादा सिंप्लीफाई करें, ये जो टू है डिनोमिनेटर में आ रहा है, अगर मैं इसको बाहर निकाल लूँ इस integration से तो ये बचेगा one over two one over cos square theta d theta. और हमें पता है कि वन ओवर कोस थीटा जो होता है वो होता है सेक थीटा, करेक्ट। तो यहाँ पे कोस स्क्वायर है, वन ओवर कोस स्क्वायर है, तो हमें अभी इधर क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर कर देंगे, सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा। इसको लिख लेंगे नेक्स्ट स्टेप में, तो हमें ये मिल जाएगा one over two sec square theta d theta. Sec square theta किसका integration होता है, देखो मैं कैसे याद रखता हूँ, मैं डेरिवेटिव से याद रखता हूँ। जैसे साइन का डेरिवेटिव होता है कोस, इसका मतलब जब कोस आएगा तो मैं साइन कर लूँगा, साइन मैनेज करना होता है, ठीक है बस। ऐसे ही देखो टेन का डेरिवेटिव होता है सेक स्क्वायर, इसका मतलब ये टेन का एंटी डेरिवेटिव होगा यानी integration होगा। तो one over two sec square theta किसका हो गया, टेन थीटा का, प्लस सी, यही क्या इसका आंसर हो गया। देखो कितना आसान था, ठीक है। बस थोड़े से ट्रिग्नोमेट्री लगानी थी, उसके फॉर्मूले लगाए, उसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं था। I hope आप लोगों को ये सब समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई दिक्कत है किसी भी स्टेप में तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर फेसबुक पेज या इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं।
फिलहाल अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।